अलसी के बीज यानि ये फ्लेक्सी दूर भी हेल्धी है लेकिन अगर आप इसके फाइदे और नुकसान के बारे में जाने बिना उन्हें इस्तमाल कर लेते हैं तो ये आपको सही लाप से दूर रख सकता है अलसी के बीच खाने के फायदे आपको पता दे कि अलसी खाने से त्वचा पर बढ़ती उम्र के असर को कम किया जा सकता है अलसी का सेवन खाने से पहले या खाने के साथ करने से पेट भरने का एहसास होकर भूब कम लगती है ये फाइबर का एक बड़ा सोर्स है जो वजन कंट्रोल करने में भी मददकार है अलसी चै अपच्चे की दर को बढ़ाता है और आपके लिवर को भी हेल्दी रखता है प्राकर्तिक रेचक गुड होने के कारण ये पेट को साफ रखता है और कब्स से मुक्ति दिलाता है ये जानना जरूरी है कि आप अलसी को किस तरह ले सकते हैं पता दे कि आप इसे कच्चा का सकते हैं लेकिन स्वात बढ़ाने के लिए अलसी के बीच को 5 मिनिट तक भून ले अलसी के बीच को ग्राइंडर में पीस ले अब आप रोज इस पाउडर को एक चमच ले सकते हैं लेकिन याद रहे कि आपको इसे इससे जादा नहीं खाना चाहिए। इसे सही मातरा में खाने से जहां कब्ज दूर होती है, वही अगर जादा मातरा में ले लिया जाए तो ये लूज मोशन भी कर सकती है। कई लोगों को पेट में दर्द और उल्टी के शिकायत भी हो सकती है। फाइबर से भरपूर अलसी पाचन तंत्र को ब्लॉक कर कुछ दवाईयों और सप्लिमेंट्स को अब्जॉर्ब नहीं होने देती। अगर आप इस तरह की दवाई ले रहे हैं तो अलसी ना खाएं। ऐसे में आपको यही सला दी जाती है कि अलसी को अपनी डायेट में शामिल करने से पहले एक डॉक्टर की सला जरूर ले।